गाइस, मैं सृष्टि उपाध्याय आपका अपने YouTube channel B.El.Ed course पे हार्दिक स्वागत है। गाइस, इस वीडियो में हम B.El.Ed सेकेंड ईयर का जो साइकोलॉजी, एजुकेशनल साइकोलॉजी है, जो कंपलसरी पेपर है, उसका जो टॉपिक Intelligence बुद्धि है उसके बारे में बात करेंगे। सिलेबस आप लोगों को के लिए अपलोड कर दिया गया है, प्लेलिस्ट में आप जाके चेक कर लीजिए। तो आज इस वीडियो में हम बुद्धि के बारे में जानेंगे कि बुद्धि क्या होती है, इसका नेचर क्या है, ये कितने टाइप्स की होती है और इसकी characteristics. तो चलिए गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। दैनिक जीवन में बुद्धि एक सामान्य शब्द है जिसका कई अर्थों में प्रयोग किया है। व्यक्तिक भिन्नता के कारण कोई भी दो व्यक्ति एक समान नहीं होते। कुछ तीव्र बुद्धि के होते हैं, कुछ मंद बुद्धि के। कुछ समस्याओं का समाधान तीव्र से ढूंढ लेते हैं तो कुछ देर से ढूंढ पाते हैं। इनमें परस्पर भिन्नता के कारण ही इसे प्रमुख कारण बुद्धि है। जो मनुष्य के मनुष्य के अंदर एक दूसरे से भिन्नता पाई जाती है, उसी उसका क्या कारण है? उसका कारण ही बुद्धि है। बुद्धि मानवों के पास बुद्धि है जिसके कारण से वो एक दूसरे से भिन्न हो जाता है। इसकी चलिए आगे meaning, इसका कॉन्सेप्ट जानेंगे कि सर्वप्रथम सन 1895 में हर्बर्ट स्पेंसर ने बुद्धि शब्द का प्रयोग किया था। सर्वप्रथम बुद्धि शब्द का प्रयोग किसने किया था? हर्बर्ट स्पेंसर ने बुद्धि शब्द का प्रयोग किया। संक्षेप में बुद्धि अर्थ ही स्पष्टीकरण है, जिसे अंग्रेजी में कंस्ट्रक्ट के नाम से जाना जाता है। इसलिए बुद्धि जो केवल अर्थ मात्र तथा उसकी कोई भौतिक सत्ता ना होने के कारण इसके आयाम में भौतिक नहीं है, अपितु इनके केवल गुण मात्र हैं। बुद्धि में कोई एक गुण नहीं है, अपितु बुद्धि गुणों का समुच्चय है। बुद्धि में कोई एक गुण नहीं है कि जैसे अगर हम पढ़ने में बुद्धि का प्रयोग करते हैं तो केवल पढ़ने में बुद्धि का प्रयोग नहीं किया जाता है, बुद्धि सभी गुणों का समुच्चय है। आगे देखते हैं, अब इसकी definition देख लेते हैं। definition में है पहली वेस्लर के अनुसार अभिप्रयुक्त करने, तर्कयुक्त चिंतन करने तथा पर्यावरण के साथ प्रभावपूर्ण ढंग से व्यवहार करने की शक्ति व्यक्ति की संपूर्ण अथवा सार्वभौम क्षमता ही बुद्धि है। ये जो definition है वेस्लर की, ये आपके यूपी TET, CTET और सुपर TET एंड बीएड और B.El.Ed दोनों सभी के लिए, इन दोनों कोर्सेज, बाकी आपके जो भी एग्ज़ाम है टीचिंग के, सबके लिए इनकी जो वेस्लर की definition होती है Intelligence की, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि इन्होंने अपनी definition में पूरी बात कही है कि बुद्धि मतलब बाकी सभी डिफिनेशंस इंपॉर्टेंट है, लेकिन सबने केवल एक एक चीज़ों का ध्यान दिया, लेकिन इन्होंने अपनी definition में हर एक पार्ट को सम्मिलित किया है। देखिए, अभिव्यक्त, अभिप्रयुक्त मतलब किसी भी बात को अभिप्रयुक्त करने, तर्क करने, चिंतन करने, पर्यावरण के साथ प्रभावपूर्ण सामंजस्य करने या ढंग से व्यवहार करने की शक्ति व्यक्ति की संपूर्ण अथवा सार्वभौम क्षमता ही बुद्धि है। ऐसा कौन कह रहा है? बशलर कह रहे हैं। आगे देखेंगे टर्मन के अनुसार बुद्धि अमूर्त विचारों के बारे में सोचने की योग्यता है। बुद्धि क्या है? बुद्धि जो होती है वो अमूर्त विचारों के बारे में, जो अमूर्त विचार क्या होते हैं, जिनकी हम, जिन्हें हम प्रत्यक्ष रूप से नहीं देखते रहते हैं, अप्रत्यक्ष रूप से हमारे माइंड में रहता है। तो टर्मन कहते हैं कि बुद्धि अमूर्त विचारों के बारे में सोचने की योग्यता है। मतलब जो अप्रत्यक्ष चीज़ें हैं उनके बारे में अगर हम सोच रहे हैं, विचार कर रहे हैं, तो जो वो योग्यता है हमारे अंदर, जो एबिलिटी है वो क्या है, वो Intelligence है। आगे है वुडवर्थ के अनुसार बुद्धि कार्य करने की एक बुद्धि विधि है। वुडवर्थ कहते हैं बुद्धि क्या है, बुद्धि कार्य करने की एक विधि है। तो हम लोगों ने क्या वेस्लर की definition देख लिया, टर्मन की और वुडवर्थ की। आगे देखते हैं अब, आगे अब हम देखेंगे nature of intelligence. Nature of intelligence, बुद्धि की प्रकृति। मनोविज्ञान की उत्पत्ति से लेकर आज तक बुद्धि का स्वरूप निश्चित नहीं हो पाया है। मतलब ये नहीं निश्चित हो पाया रहा, हो पाया है अभी तक कि तर्क करने की क्षमता बुद्धि है या किसी कार्य करने की क्षमता बुद्धि, बुद्धि है, या जो हमारा, हमारे चारों तरफ एटमॉस्फेयर या इन्वायरमेंट कोई भी चीज़ है जिससे हम अपना व्यवहार उसके अनुरूप करने लगते हैं या उसके लिए एक उचित व्यवहार करते हैं, तो ये सब जो हम करते हैं ये सब बुद्धि अभी ये कोई एक चीज़ निश्चित नहीं हो पाई है। तो वही इसमें कहा गया है निश्चित नहीं हो पाया है। समय समय पर जो परिभाषाएँ विद्वानों द्वारा प्रस्तुत की जाती रही हैं वही इसके एक पक्ष या विशेषताओं से संबंधित थी, लेकिन बुद्धि का स्वरूप क्या है यह मतलब अगर देखें तो हर बार कोई अलग-अलग साइकोलॉजिस्ट आते हैं और अपनी definition देते हैं जिससे हम बुद्धि को समझ पाते हैं, लेकिन अभी कोई चीज़ निश्चित नहीं हो पाई है कि यही चीज़ करेक्ट है, इसमें हर बार बदलाव होता रहता है। तो आगे देखते हैं हम इसकी नेचर क्या है। सीखने की योग्यता, सीखने की योग्यता बुद्धि सीखने या अनुभव से लाभ उठाने की क्षमता है। डियर वन कहते हैं कि बुद्धि जो है वो सीखने या अनुभव से लाभ उठाने की क्या है, क्षमता है। भारतीय विद्वानों ने ज्ञान को जीवन का प्रमुख साधन एवं साध्य माना है। अतः जो व्यक्ति अधिक से अधिक ज्ञान ग्रहण कर लेता है उसे समाज उच्च स्थान दे देता है। मतलब जितना आप अधिक सीखते हैं उतना आपको अधिक बुद्धिमान माना जाता है आज के समाज में। आगे है समस्या समाधान की योग्यता। बुद्धि वह शक्ति है जो हमको समस्याओं का समाधान करने और अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने की क्षमता देती है। जैसे अब यहाँ जो डीएमएन की बात भी करेक्ट है और यहाँ रायबर्न की बात भी करेक्ट है। डीएमएन कहते हैं कि आप जितनी जल्दी कुछ सीख लेते हैं उतने ही आप उसकी योग्य हो जाते हैं या समाज आपको बुद्धिमान मानने लगता है। अब रायबर्न कह रहे हैं कि अगर कोई व्यक्ति समस्या की कोई किसी भी प्रॉब्लम में रहता है और उसका सलूशन जल्दी ढूंढ लेता है या अपनी समस्या का समाधान जल्दी कर लेता है तो वो बुद्धिमान है। तो सबकी अपनी अपनी विचार हैं।
जो हम पढ़ते हैं। आगे देखते हैं, अगला है कि अमूर्त चिंतन की योग्यता। मतलब अभी हमने क्या देखा कि सीखने की योग्यता बुद्धि है, समस्या समाधान की योग्यता बुद्धि है। अब आगे है अमूर्त चिंतन, मतलब अप्रत्यक्ष वस्तुओं के बारे में जो हम सोचते हैं वो योग्यता जो हमारे अंदर है, एबिलिटी जो हमारे अंदर है वो क्या है, वो Intelligence है। जीवन की परिस्थितियों और नवीन समस्याओं में एक व्यक्ति उसी अनुपात में बुद्धिमान होता है जितनी उसमें अमूर्त चिंतन की योग्यता होती है। ये कौन कह रहे हैं? ये टर्मन कह रहे हैं। टर्मन कह रहे हैं कि जो हमारी अमूर्त थिंकिंग है, अब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग जिसे हम कहते हैं इंग्लिश में, तो जैसे जो वस्तुएँ अमूर्त हैं जिनको हम अप्रत्यक्ष रूप से जिनका चिंतन करते हैं, जिस व्यक्ति जिस व्यक्ति का यह चिंतन लेवल ज़्यादा होता है, मतलब उनके अंदर ये एबिलिटी ज़्यादा होती है, वो अधिक बुद्धिमान होता है, ऐसा टर्मन कह रहे हैं। आगे देखते हैं, प्रत्येक व्यक्ति दो प्रकार से चिंतन प्रक्रिया को अपनाता है। पहला मूर्त रूप से चिंतन करके ज्ञान प्राप्त करता है, दूसरा अमूर्त रूप से चिंतन करके अपनी कल्पना और स्मृति के आधार पर ज्ञान प्राप्त करता है। एक पहला रहता है कि वो चिंतन करके ज्ञान प्राप्त कर लेता है, दूसरा अपनी अमूर्त बुद्धि का प्रयोग करके वो कल्पना शक्तियों के द्वारा और स्मृति के द्वारा ज्ञान प्राप्त करता है। तो दो दो तरीके हैं या दो विधियाँ हैं जिससे मनुष्य चिंतन करता है। अमूर्त चिंतन में जो व्यक्ति सफल होता है उसे बुद्धिमान कहा जाता है। अब देखिए इसमें अमूर्त, इसमें कह दिया गया कि वो व्यक्ति बुद्धिमान है जो जिसमें अमूर्त चिंतन की योग्यता होती है। आगे हमने देखा, कहा गया था कि जो व्यक्ति, वो व्यक्ति बुद्धिमान होता है जिसमें समस्या समाधान करने की पावर ज़्यादा होती है, ऐसे सीखने की योग्यता जिसके पास ज़्यादा होती है वो बुद्धिमान होता है। तो ये सभी जो साइकोलॉजिस्ट हैं वो अपने अपने मत सब दिए हैं। आगे है, अगला है पर्यावरण से सामंजस्य की योग्यता। मतलब अब अगला विलियम स्टर्न इसमें कहते हैं कि मतलब जो व्यक्ति है पर्यावरण से सामंजस्य की योग्यता, मतलब अगर कोई व्यक्ति है वो जिस एटमॉस्फेयर में रहता है, जिस इन्वायरमेंट में रहता है, उसमें वो कितनी जल्दी अपने आप को उसके अकॉर्डिंग कर ले, चेंज कर लेता है, अपने अकॉर्डिंग वहाँ चीज़ों को कर लेता है या जो चीज़ें हैं उसके अकॉर्डिंग खुद को कर लेता है। ये जितनी जल्दी जो व्यक्ति कर पाता है वो उतना बुद्धिमान होता है। जैसे आप अगर देखे होंगे, अगर आप अपने कॉलेज फ्रेंड्स को ही ले लीजिए, मतलब कुछ बच्चे जब नए नए आते हैं तो वो जल्दी आपस में नहीं घुल मिल पाते हैं, मतलब उनकी बातें सभी बच्चों की से एक जैसी नहीं हो पाती हैं। तो ये अब क्या वो बुद्धिमान नहीं है? तो मतलब लेकिन ये एक एक लोगों का मत है, वो अपने मत दिए हैं कि नहीं ये व्यक्ति बुद्धिमान होता है, ये व्यक्ति बुद्धिमान होता है। तो इसीलिए कहा गया है कि जो बुद्धि होता है वो केवल एक गुण का वो नहीं है, वो पूरा सब गुणों का समुच्चय है।
Set of qualities. बुद्धि क्या है? Intelligence is set of qualities, मतलब गुणों का समुच्चय है। किसी एक गुण को वो नहीं मानता है। मतलब कोई अगर किसी व्यक्ति के अंदर सोचने की योग्यता है तो क्या वही बुद्धिमान है? नहीं। ये सब एक जो साइकोलॉजिस्ट हैं उन्होंने अपने अपने मत दिए हैं कि मेरे अकॉर्डिंग ये बुद्धिमान है, मेरे अकॉर्डिंग ये बुद्धिमान है। अगर आप लोग जो मेरा वीडियो पढ़ेंगे, अगर उनको लगता होगा कि नहीं ये व्यक्ति भी बुद्धिमान होता है, तो आप भी आगे चल के एक साइको अच्छे साइकोलॉजिस्ट बन के अपनी बुक लिखिए। अगर आप भी अप, अपनी कोई definition देंगे, अगर वो मान्य होगी तो आपकी भी कथन आगे बच्चे जो होंगे वो पढ़ेंगे। तो इन्होंने अपने अपने मत दिए हैं। तो हमने क्या देख लिया? पहला हमने देखा था कि सीखने की योग्यता, सीखने की योग्यता हमने पहला देखा। दूसरा समस्या समाधान की योग्यता, तीसरा था हमारा अमूर्त चिंतन की योग्यता, और फिर था पर्यावरण से सामंजस्य की योग्यता। ये हमारे नेचर हो गए। आगे हम देखते हैं इसके टाइप्स। टाइप्स ऑफ Intelligence, बुद्धि के प्रकार। बुद्धि तीन प्रकार की होती है, सामाजिक बुद्धि, अमूर्त बुद्धि, मूर्त बुद्धि। सामाजिक बुद्धि, मूर्त बुद्धि, अमूर्त बुद्धि। सोशल Intelligence, एब्स्ट्रैक्ट Intelligence और जो होता है हमारा कंक्रीट Intelligence. तो जो ये बुद्धि का जो प्रकार है, सामाजिक बुद्धि, अमूर्त बुद्धि, मूर्त बुद्धि, ये किसने दिया है? गैरेट महोदय ने। गैरेट महोदय और थॉर्नडाइक दो लोगों ने बुद्धि के प्रकार बताए हैं। गैरेट ने ये तीन प्रकार बताया है, सामाजिक बुद्धि, अमूर्त बुद्धि और मूर्त बुद्धि। और जो हमारे थॉर्नडाइक जी हैं उन्होंने केवल एक बुद्धि का नाम चेंज कर दिया। उन्होंने अमूर्त बुद्धि, सामाजिक बुद्धि और गामक या यांत्रिक बुद्धि, इन्होंने ये तीन नाम दिए हैं। सॉरी, हाँ सही है, मतलब इन्होंने मूर्त बुद्धि को क्या कह दिया? गामक या यांत्रिक बुद्धि, इन्होंने एक नाम चेंज कर दिया। तो टाइप्स दो लोग दिए हैं। अगर आपके एग्जाम में पूछा जाए कि गैरेट के अनुसार बुद्धि के प्रकार कौन से हैं, निम्न में बताइए। ये ऐसे क्वेश्चन तो एमसीक्यू इस बार शायद ना हो, अगर होता है तो एमसीक्यू आपके B.El.Ed में भी पूछा जा सकता है, B.Ed में पूछा जा सकता है। बट अगर आप आगे प्रिपरेशन करेंगे यूपी TET, CTET या किसी भी लेवल का TET हो, मतलब किसी भी राजस्थान TET हो, बिहार TET हो, कोई भी हो, TET में, CTET में और आपकी जो सुपर TET होती है पीआरटी के लिए, उन सब में आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि बताइए बुद्धि के प्रकार गैरेट महोदय के अनुसार कौन-कौन से हैं। तो आपको ऑप्शंस दिए रहेंगे, आपको वही टिक करना रहेगा। तो ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो गैरेट के अनुसार बुद्धि कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की होती है, सामाजिक बुद्धि, मूर्त बुद्धि, अमूर्त बुद्धि। आगे देखते हैं अब हम सामाजिक बुद्धि क्या होती है। सोशल Intelligence. सामाजिक बुद्धि से तात्पर्य ऐसी सामान्य मानसिक क्षमता से होती है जिसके संबंध में व्यक्ति अन्य व्यक्तियों को ठीक ढंग से समझता है तथा व्यवहार कुशलता भी दिखाता है। ऐसे लोगों का सामाजिक संबंध काफ़ी अच्छा होता है तथा समाज में उसकी काफ़ी प्रतिष्ठा होती है। मतलब सामाजिक बुद्धि एक प्रकार से वह बुद्धि है। जैसे कोई अगर आप अपने क्लास में एग्जांपल लीजिए, कोई बच्चा आपकी मतलब फर्स्ट क्लास है, जब आप फर्स्ट ईयर में आए होंगे या फर्स्ट सेमेस्टर में आए होंगे, आप कोचिंग कर रहे हैं यूपी TET CTET या सुपर TET की, तो अगर आप पहले दिन क्लास में आए हैं तो देखेंगे जो बच्चे क्लास में जल्दी घुल मिल जाते हैं वो सामाजिक होंगे, क्योंकि मतलब वो एक दूसरे से एक दूसरे का व्यवहार जान लेंगे जल्दी से और उनके अंदर व्यवहार कुशल कुशलता होगी, बातचीत करने का अच्छा तरीका होगा, जिससे वो उनके अंदर सामाजिक बुद्धि आप लोगों को स्पष्ट दिखाई देगी। ऐसे लोगों को अगर एग्जाम्पल देखें तो ऐसे लोग क्या होते हैं, नेता होते हैं, वक्ता होते हैं, समाजसेवी होते हैं। जैसे नेता लोग कैसे, मतलब वो लोग ऐसे नेता थोड़ी ना बन जाते हैं, वो अपने बातों से अपने व्यवहार से जनता को प्रभावित करते हैं, जिससे जनता उन्हें वोट देती है और वो आगे जो उनको सी एम पी एम जो भी बनना रहता है वो बन जाते हैं। वक्ता, अगर आपकी बात कोई कब सुनेगा, जब आप एक प्रभावपूर्ण भाषण दे रहे होंगे, आपका जो संप्रेषण है, आपका जो कम्युनिकेशन है वो प्रभावपूर्ण होगा, तभी तो कोई आपकी बात सुनेगा। तो जिसके अंदर सोशल Intelligence बुद्धि होती है वो अधिकतर जो होते हैं वो नेता बनते हैं, वक्ता होते हैं, समाजसेवी होते हैं। आगे देखते हैं हम अब्स्ट्रैक्ट Intelligence. इस बुद्धि का ज्ञान संबंध पुस्तकी ज्ञान से होता है, जिसे व्यक्ति में यह बुद्धि पाई जाती है पाई जाती है वह ज्ञान अर्जन करने में विशेष रुचि लेता है। इस तरह की क्षमता दार्शनिक, कलाकारों, कहानी में अधिक होती है, जिसे अमूर्त बुद्धि कहते हैं। अमूर्त बुद्धि मतलब आप समझ लीजिए, अमूर्त मतलब जो चिंतन कर सकें, जो किसी टॉपिक पे चिंतन, मत अभी अमूर्त बुद्धि मतलब हमने आपको बताया था कि मतलब जैसे अप्रत्यक्ष चिंतन, आपको जो चीज़ें प्रत्यक्ष रूप से नहीं दिखाई दे रही हैं आप उसके बारे में चिंतन कर सकते हैं। ऐसे कौन से लोग होते हैं? कलाकार, चित्रकार एवं कहानीकार, गणितज्ञ। मैथ में भी तो ऐसे ही किया जाता है, जैसे अगर कोई फॉर्मूला लिखा जाता है तो आपको क्वेश्चन थोड़ी ना पता होते हैं, आप उसको करते जाते हैं, जिससे जो चीज़ें आप माइंड में सोचते हैं वो आप वही पेपर में कर लेते हैं, तो आप सोचते तो हैं ना, तो आप अप्रत्यक्ष चीज़ों के बारे में सोचते हैं। और कहानी का जैसे कोई कहानी अगर कोई लिखता है तो अप्रत्यक्ष घटनाओं को अपने माइंड में घटनाएँ वो बनाता है, वो देख के थोड़ी ना कुछ लिखता है, वो उस चीज़ को अपने जो माइंड से वो उसको संबंधित करता है, उसको कोरिलेट करता है, फिर उसके बाद वो कहानी लिखता है। तो मतलब अप्रत्यक्ष चीज़ों के बारे में अगर चिंतन हो रहा है तो वहीं ही आपकी अब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग होती है उसके पास। तो इसके एग्जाम्पल होता है कलाकार, चित्रकार, गणितज्ञ एवं कहानीकार। ऐसे ऐसे लोगों के पास अमूर्त बुद्धि होती है। आगे है कंक्रीट Intelligence, मूर्त बुद्धि। ऐस इसके सहारे व्यक्ति मूर्त या ठोस वस्तुओं के बारे में समझता है, इसके बारे में सोचता तथा अपनी इच्छा में आवश्यकता अनुसार उसमें परिवर्तन कर उन्हें उपयोगी बनाता है। इसे व्यवहारिक बुद्धि भी कहा जाता है। जिन बालकों में मूर्त बुद्धि अधिक होती है, उनमें हस्तकलाओं की क्षमता अधिक होती है। इसीलिए जो इस बुद्धि के बालक होते हैं, वो कुशल कारीगर बनते हैं, इंजीनियर बनते हैं, इत्यादि बनते हैं। इसी कारण से उनका हस्तकलाओं में निपुण होने के कारण से ही थॉर्नडाइक ने इसे क्या कहा है, गामक या यांत्रिक बुद्धि। मतलब यंत्रों का उपयोग, यांत्रिक बुद्धि से आपको स्पष्ट हो रहा होगा। तो इसी कारण थॉर्नडाइक ने इसे क्या कहा है, गामक या यांत्रिक बुद्धि। तो हमने गैरेट के, गैरेट महोदय के अनुसार देख लिया मूर्त बुद्धि, अमूर्त बुद्धि, सामाजिक बुद्धि। अब थॉर्नडाइक ने केवल मूर्त बुद्धि का नाम चेंज करके इसे क्या कह दिया है, गामक या यांत्रिक बुद्धि। अब आगे देखते हैं हम, हमारा टाइप्स एंड हो गया, टाइप्स ख़त्म हो गया। हमने टाइप्स देख लिया कि तीन टाइप्स होते हैं, गैरेट के अनुसार, थॉर्नडाइक के अनुसार। बस थॉर्नडाइक और गैरेट में एक चेंज है कि उन्होंने मूर्त बुद्धि कहा है और उन्होंने उसे गामक या यांत्रिक बुद्धि कहा है। अब इसकी हम कैरेक्टरिस्टिक देखेंगे, विशेषताएं देखेंगे। बुद्धि की प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित हैं। तो बुद्धि पहला है कि बुद्धि जन्मजात शक्ति है। बुद्धि जन्मजात शक्ति है, क्योंकि जो बच्चा होता है वो जब अपनी माँ के गर्भ में होता है तभी से उसमें बुद्धि का विकास होता है। कि ये नहीं होता है कि बुद्धि बच्चा पैदा होगा, एक साल का होगा, दो साल का होगा, फिर उसके अंदर बुद्धि आएगी, फिर वो सब कुछ समझेगा, फिर वो कुछ करना स्टार्ट करेगा। नहीं, बुद्धि जन्म जात होती है। दूसरा है बुद्धि के उचित विकास के लिए पर्यावरण का विशेष महत्व होता है। ये बात करेक्ट है, मतलब कुछ बुद्धि आपकी जन्मजात होती है, लेकिन जब आप मतलब पर्यावरण में आते हैं, पर्यावरण में प्रवेश करते हैं, तो उसकी जो आपके चारों तरफ के लोग जैसे होंगे, आपका बुद्धि जो होगा उसका विकास उसी के अकॉर्डिंग होने लगेगा। तो पर्यावरण का इस पर विशेष प्रभाव पड़ता है। अगला है बुद्धि सीखने की योग्यता है। आप किसी चीज़ को सीख लेते हैं, वो किसके कारण, क्योंकि आपके अंदर बुद्धि है। तो बुद्धि क्या है, सीखने की योग्यता है, एबिलिटी ऑफ लर्निंग। आप अगर अधिगम कर पा रहे हैं तो क्योंकि आपके अंदर बुद्धि है। अगला है बुद्धि व ज्ञान में अंतर होता है। हाँ, नॉलेज जो होता है आपका उसमें और ज्ञान बुद्धि में अंतर होता है। नॉलेज आप प्राप्त करते हैं, बुद्धि आप प्राप्त करते हैं। नॉलेज, अब जैसे आपका नॉलेज हम इंक्रीज़ किया जा सकता है, लेकिन जिसके अंदर अगर बुद्धि नहीं है तो अगर जो अगर हम एग्जांपल लें, जो बालक प्रतिभाशाली बालक नहीं है, एक मंद बुद्धि बालक है, तो क्या उसको हम प्रतिभाशाली बालक बना देंगे? नहीं, उसकी जो आईक्यू लेवल होगा वो उतना ही रहेगा। ये है कि आगे वो बहुत ज़्यादा नॉलेज, वो उसके नॉलेज को इंक्रीज़ किया जा सकता है, उसके आईक्यू लेवल को इंक्रीज़ नहीं कर सकते। तो इसी कारण बुद्धि व ज्ञान में अंतर होता है। बुद्धि पर वंशानुक्रम और वातावरण का प्रभाव पड़ता है। हाँ, ये बहुत करेक्ट बात है कि बुद्धि पर वंशानुक्रम और वातावरण का प्रभाव पड़ता है। आप जिस ये है कि अगर प्रतिभाशाली बालक है, आप उसको अच्छा वातावरण दे रहे हैं, अच्छा एटमॉस्फेयर दे रहे हैं, एक डेवलप सोसाइटी दे रहे हैं, तो बच्चा और आगे बढ़ेगा। लेकिन वही प्रतिभाशाली बालक अगर आप उसको सोसाइटी अच्छी नहीं है, डेवलप नहीं है, किसी और क्षेत्र में डेवलप है, तो उस क्षेत्र में वो विकास करेगा। तो इससे वंशानुक्रम, वो बच्चा जैसे अगर कोई बच्चा है, दोनों प्रतिभाशाली बालक हैं, अगर आप एक बालक को अच्छे एटमॉस्फेयर पे अच्छे उसको स्कूलिंग हो रही है, वो अच्छे से पढ़ रहा है, तो वो आगे बहुत बड़ा ऑफिसर या कुछ भी बन सकता है जो उसको बनना होगा। लेकिन अगर वही बच्चे का आप उसको वो एटमॉस्फेयर मिल ही नहीं रहा जिससे वो अपनी जो उसके अंदर योग्यता है, एबिलिटी है, उसको दिखा सके, अपनी बुद्धि को बता सके कि वो इतना बुद्धिमान है, तो वो आगे नहीं बढ़ पाएगा। उसकी वो अपनी बुद्धि के अकॉर्डिंग समाज को में कोई हेल्प नहीं कर पाएगा। तो इससे ये होता है कि बुद्धि का जो होता है वो वंशानुक्रम और वातावरण पर प्रभाव पड़ता है। लिंग भेद के कारण बुद्धि में अंतर नहीं दिखाई पड़ता है। लिंग भेद का बुद्धि पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। जो Intelligence होती है, ये नहीं होता है कि मतलब लड़कों का जो बुद्धि होती है वो उनमें ज़्यादा होती है, लड़कियों की बुद्धि कम होती है, या लड़कियों की बुद्धि ज़्यादा होती है, लड़कों की बुद्धि कम होती है, ऐसा कुछ नहीं होता है। जो बुद्धि होती है उसका लिंग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। बुद्धि व्यक्ति को अमूर्त चिंतन की योग्यता प्रदान करती है। ये आगे ही हम लोगों ने पढ़ा था कि बुद्धि जो होती है, बुद्धिमान व्यक्ति वही होते, उनको माना गया है जिनमें अमूर्त चिंतन, जो चीज़ें अप्रत्यक्ष रूप से आपके पास प्रत्यक्ष रूप से नहीं है, अप्रत्यक्ष रूप से आप उन चीज़ों के बारे में सोच ले जा रहे हैं, तो उसी व्यक्ति को क्या बुद्धिमान कहा जाता है। अगला है, बुद्धि व्यक्ति को अपने पूर्व अनुभवों से लाभ उठाने की क्षमता देती है। हाँ, जो बुद्धि होती है, अगर आपको कोई एक्सपीरियंस हुआ है, जैसे आप अगर बचपन में बहुत छोटे नहीं हैं आप, तब भी आपने अगर कोई दिया जल रहा हो, अगर आपने उसको पकड़ लिया हो या टच कर दिया हो तो आप जल गए होंगे। तो आप जब और कुछ दिन बाद या एक दो तीन साल बाद आपको फिर से वो दिया अगर आएगा तो आप उसको पकड़ेंगे नहीं। तो इसका मतलब यही है कि बुद्धि व्यक्ति को अपने पूर्व, मतलब जो आपको पहले एक्सपीरियंस हो गया है किसी चीज़ का, आप उससे लाभ अगर उठा पा रहे हैं तभी आप बुद्धिमान हैं। तो इससे यह स्पष्ट होता है कि बुद्धि को अपने पूर्व अनुभवों से लाभ उठाने की क्षमता होती है। ये सब बुद्धि की विशेषताएँ हो गई। आगे देखते हैं अब, ये वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, तो आगे जो बुद्धि की सिद्धांत हैं, थ्योरीज ऑफ Intelligence, उसको हम इसके अगले पार्ट में देखेंगे, पार्ट टू में। इस पार्ट में हमने क्या देखा, हमने Intelligence की meaning देखी, उसकी definition देखी, टाइप्स देखे, characteristics देखी और नेचर देखा। I hope guys concept आपको क्लियर हुआ होगा। अगर जहाँ नहीं होगा तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं।
अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो B.El.Ed second year, first year या कोई जो यूपी TET CTET इस एग्ज़ाम से रिलेटेड कोई भी आपकी क्वेरीज हो, उससे आपको जो उसके लिए वीडियो अपलोड किया जाए वो आप लोग को प्राप्त हो सके, आप लोग उसको उससे हेल्प पा सकें। तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको नए नए जो वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन मिले। बाकी जो जितने भी आपके सिलेबस में पेपर्स हैं सारे के नोट्स प्रोवाइड करवाए जाएंगे, बहुत तो प्रोवाइड भी किए जा चुके हैं, आप उसको प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लीजिए। बाकी thank you for watching, thank you guys.